हेलो दोस्तों, jyoti ki rasoi with my blogs में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो अब चलिए, मैं आ रही हूँ छत पर, यानी सुबह का आठ, साढ़े आठ बजे का समय है और सारे बच्चे चले गए हैं नाश्ता वगैरह कराने के बाद, पूजा वगैरह सब हो गई है। तो अब हमने सोचा चलो एक बार फिर से चाय पी लेते हैं। तो हम छत पर आए हैं जराकुश तोड़ने के लिए और ये देखिए मौसम कितना मस्त है, बिल्कुल बदरी भी है और धूप भी है, मतलब थोड़ा सा ठंडा, थोड़ी सी उमस, मतलब मस्त ही मौसम लगता है। ऐसे मुझे मौसम बहुत पसंद है। तो ये देखिए जराकुश तोड़ लेते हैं दोस्तों। जराकुश तोड़ने के बाद फिर मैं नीचे जाऊंगी, चाय बनाऊंगी, पीऊंगी और खाना की तैयारी करूंगी दोपहर की। तो जिसके लिए मैंने खाना बनाना है, आज बनेगी घर में दोपहर में सोया मेथी की सब्जी और रोटी। चावल रखा है उसे भून देंगे और सबका खाना हो जाएगा दोस्तों। और उसके बाद फिर उस चाय बनाने के साथ साथ मैं रख दूंगी कटहल। तो कटहल उबालने रख देंगे। और ये देखिए बिस्तर भी वैसे ही पड़ा हुआ है, आज कुछ काम नहीं हो पाया है सही से। तो अब पहले कटहल रख देते हैं, फिर चाय पी लेंगे और जब तक ये कटहल उबलेगा चाय वाय पी लेंगे, फिर सोया मेथी काटेंगे। सब्जी काटने के बाद उसे भी बना बना कर एकदम काम ख़त्म कर लेंगे। तो चलिए कटहल उबलने रख दिया है थोड़ा सा पानी डालकर, और इसका पानी फेंकेंगे नहीं दोस्तों, इसी में ही सुखा देंगे, इसीलिए इतना ही पानी डालेंगे कि ये सोख जाए। तो देखिए सोया मेथी भी काट लिया है और सारा खाना बनाने के बाद, तैयारी करने के बाद फिर लगेंगे पर्दे में। तो आज पर्दों का धुलना है दोस्तों, बहुत गंदे हो रहे थे तो उन्हें ही धो के रखेंगे आज। तो देखिए कटहल उबल चुके हैं, अब इसे सुखा कर मैश करके रख देते हैं। तो शाम को कटहल की सब्जी जैसा कि मैंने आपको बताया बनेगी। कटहल की सब्जी नहीं दोस्तों बनेगी, कटहल के कोफ्ते बनेंगे, तो वही बनेगा। तो अब चलिए पर्दे वगैरह उतार लेते हैं। खाना बन चुका है मेरा, मैंने किचन वगैरह सब साफ़ कर लिया है और अब इसे रख देंगे पर्दे को भिगोने के लिए साबुन में डालकर सर्फ में। तो अब बर्तन सारे मेरे एक तरफ रखे हुए हैं टब में भरकर, और बस पर्दे को भिगो देंगे, फिर से झाड़ू पोछा और सब साफ़ सफाई कर लेंगे, तब तक ये पर्दे भीग जाएंगे। फिर खाना वगैरह खा कर अच्छे से धोए के रख देंगे पर्दों को साफ़ सफाई कर कर। तो अब होली भी आ रही है दोस्तों नज़दीकी, तो पापड़ बन चुके हैं, अब किसी दिन भी नाश्ता और स्नैक्स वगैरह बनाने पड़ेंगे। तो थोड़ा बहुत बाज़ार से आएगा, थोड़ा बहुत बनेगा घर से। तो ये देखिए पाँच छः पर्दे निकले हैं, सभी को साबुन के पानी में भिगो दूंगी मैं। दोस्तों मेरा वीडियो प्लीज़ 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 आप लोग पूरा देखा करिए, स्किप मत किया करिए और सपोर्ट किया करिए, शेयर किया करिए। नए लोग जो है वो सब्सक्राइब किया करिए। अभी मेरे व्यू नहीं आ रहे हैं दोस्तों, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं, तो प्लीज़ सपोर्ट करिए। तो ये देखिए पर्दों को हमने भिगो दिया है।
ये देखिए तो हम चार बजे शाम को पर्दे धो रहे थे, दोपहर में नहीं हो पाया, तीन चार बजे के आसपास धुला है और फिर धोकर इन्हें रख दिया है, खंगाल कर सुबह फैलाएँगे ताकि अच्छे से पानी निचुड़ जाए और एक घंटे में ये सूख जाएँगे। तो अभी भिगो देंगे और शाम को जब मोटर चलेगी तो बस इन्हें खंगाल लेंगे। तो देखिए पन्नी उस दिन पापड़ बनाए थे ना तो वही पन्नियों को भी इसी साबुन के पानी में धोकर साफ़ कर कर निकाल लेंगे और साफ़ कर लेंगे ताकि ये भी किसी काम में आ जाए। तो वेस्टेज नहीं करनी चाहिए ना दोस्तों, इसमें साबुन बचेगा वो दूसरे कामों में यूज़ हो जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं तक था, वीडियो पसंद आए तो लाइक।